जैसा कि आप सभी जानते हैं बिपाश अबास और करन सिंग रोवर इस वक अपनी बेटी देवी के साथ फैमिली लाइफ इंजॉई कर रहे हैं। कपल ने शादी के एक लंबे समय बाद बेटी का स्वागत किया। इस नवंबर 2023 को बिपाश और करन की बेटी पूरे एक साल की हो जाएगी। इससे पहले कपल अपनी बेटी को लेकर गोवा वेकेशन पर पहुचा। और बेटी के हर एक दिन को यादगार बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। बेटी देवी के साथ फोटो शूट से लेकर उसका हर महिने का बर्डे मनाने तक बिपाश और करन अपनी नन ही परी के साथ हर एक पल का आनन ले रहे हैं। बेटी के आठमे मन बर्डे पर कपलु से लेकर गोवा पहुचा। और ये देवी की पहली फ्राइट थी। गोवा में भी करन और बिपाश ने बेटी को कमफ़रेबल फिल कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और वही पर उन्होंने उसका आठमे महने का बर्डे भी सेलिबरेट किया। बर्डे सेलिबेशिन के तोरान बिपाश अपनी बेटी को गोध में लिए वे नजर आई। इस तोरान नन्ही सी देवी वाइट फ्यारी ड्रेस में बहुत क्यूट लग रही है। बिपाश और करन जिस रसौर्ट में ठहरे हैं वहाँ पर भी देवी के लिए पहुत ही स्पेशल आरेंजमेंट्स किये वे हैं। देवी सारे टोई से देवी का रूम सजाया वा है। बैट पर भी हैपी एट मन्थ बर्डे लिखा हुआ है। और कई सारे तरीके से बिपाश और करन की बेटी देवी को कमफ़टेबल और हैप्य फिल कराया जा रहा है। वाजर? हुँँख ? хот? वहा हा? मुष्पय? कुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्त अाई मुष्पा? उन्य çू करने मिने ehrlich सारे ढएंच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्otes यु थाँ प्र whispering बिपाशा ने गोवा वैकेशन की कुछ जलक भी शेयर की है जिसमें देवी के बर्डे केक और डेकोरेशन की जलक नजर आई इसे होटल के करमचारियों दोरा अर्रेंज किया गया था कीक में इंददरोश दितलिया और जैली बीन्स थे बेपाशी और करन ने अपने फैंस को तब खुश कर दिया था जब उनने अपने सोशल मीडिया पर देवी का चेहरा रिवील करते वे प्यारी सी तस्विरे पोस की थी उसके बाद तो कपल बेटी के साथ अकसर प्यारी सी तस्विर और वीडियो पोस करते आ रहे हैं गोवा में बीच किनारे डिनर रेट पर भी बिपाशा और करन बेटी देवी को लेकर पहुचे थे और इस पर फैंस उनकी तारीफ भी कर रहे हैं लोगों को कहना है कि बॉलीवूट के ही एक मात्रे से कपले जो अपने नन्ने मुने के साथ इतना वक्त बिता रहे है विपाशा भी हर वक्त अपने बेटी को समय देती है और उनके साथ बहुत इंजोई करती है आप लेकरें करशप खब लेकर